नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब ठीक होंगे। आपका फिर से स्वागत है हमारे चैनल में tomarup17। तो दोस्तों, आज एक हम ऐसे मुद्दे पे बात करेंगे कि जो एक देशभक्ति से भी जुड़ा है। और कल 26 जनवरी थी, हमारा रिपब्लिक डे था और सभी के लिए एक बहुत ख़ास दिन है, भारतवासियों के लिए एक बहुत ख़ास दिन है। और इस ख़ास दिन पे जो है हम अपनी सब भावनाएं प्रकट करते हैं, अलग-अलग तरीके से भावनाएं प्रकट करते हैं। कल मैंने भी एक शॉर्ट्स वीडियो अपलोड की थी जिसमें हमारा राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा, जिसका हम हमेशा सम्मान करते हैं सभी भारतवासी, तो आप बराबर में देख सकते हैं, उसका स्क्रीनशॉट मैंने यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ। मैंने एक वीडियो अपलोड की थी, तो इस वीडियो में दोस्तों करीब 1800 के करीब इस पे व्यूज़ आए थे और इसमें काफ़ी सारे लाइक्स हैं, लेकिन इसमें 5-6 डिसलाइक आए हैं दोस्तों। और डिसलाइक मेरी, ऐसा नहीं है मेरी पहली वीडियो पे डिसलाइक आए हैं, मैंने काफ़ी सारी वीडियोस डाली हैं उन पे डिसलाइक आए हैं और आते रहते हैं, 4-5 4-5 6 सभी पे आते रहते हैं। हो सकता है हर आदमी की थिंकिंग अलग-अलग होती है, किसी को वो चीज़ें पसंद आती हैं, किसी को चीज़ें नहीं पसंद आती हैं। तो मैंने कभी उस चीज़ का बुरा भी नहीं माना, मैंने उस चीज़ को अप्रिशिएट लिया है हमेशा। मैंने उस चीज़ से कुछ सीखा है कि शायद हो सकता है कुछ चीज़ें समझ में नहीं आई हो किसी के, तो उन्होंने वो चीज़ें डिसलाइक कर दिया है, तो मैं और ज़्यादा मेहनत करूँगा तो और ज़्यादा अच्छी वीडियोज़ मैं लोगों तक पहुँचा सकता हूँ। दोस्तों, ज़िंदगी एक, एक ऐसा सफ़र है, ऐसा रास्ता है ज़िंदगी, उसमें इंसान हमेशा सीखता है और सीखना भी चाहिए दोस्तों, क्योंकि लाइफ हमेशा कुछ ना कुछ चेंज ऐसा करती रहती है कि इंसान को सीखने की ज़रूरत पड़ती है। तो मैं भी वैसा ही करता हूँ दोस्तों, और मैं हमेशा कुछ ना कुछ आप सबसे कुछ ना कुछ सीखता रहता हूँ। तो हुआ क्या है यहाँ पे दोस्तों, मैं आपको बताऊँ कि जो 5-6 डिसलाइक उस वीडियो पे आए, जो शायद हमारे देशवासी कोई भी, मतलब हमारे देशवासी कोई भी ऐसे नहीं हैं जो उस पर डिसलाइक करेंगे, क्योंकि वो हमारा राष्ट्रीय ध्वज है और हम इस देश में रहते हैं, हम इस देश में अन्न खाते हैं, भोजन खाते हैं, हम इस देश में रहते हैं, हमें कपड़ा यहाँ से मिलता है, रोटी यहाँ से मिलती है, मकान हमें यहाँ पे मिला हुआ है, या हम यहाँ पे भी नहीं रहते, हम किसी दूसरे देश में भी रहते हैं, लेकिन हमने जन्म यहाँ लिया है, हमारी मातृभूमि है, और हम उसको डिसलाइक कर रहे हैं, हम उस वीडियो को डिसलाइक कर रहे हैं, उस राष्ट्रीय ध्वज को हम डिसलाइक कर रहे हैं। तो मुझे थोड़ी चीज़ अटपटी लगी। मैं इस बात से नाराज़ भी नहीं हूँ, मैं इस बात से नाराज़ भी नहीं हूँ। बस मुझे एक थोड़ी सी एक वीडियो बनाने की इच्छा ये हुई थी कि जिसने डिसलाइक किया है वो comment करके ये ज़रूर बता सकते हैं कि क्या कारण था, क्या ऐसी चीज़ थी उस वीडियो में, उस शॉर्ट्स वीडियो में जो उनको शायद पसंद नहीं आई। हो सकता है मेरा कैमरे क्वालिटी ख़राब हो, हो सकता है मैंने मैंने राष्ट्र ध्वज का कहीं सम्मान नहीं किया हो, हो सकता है मेरे से कोई गलती हो गई हो, तो मुझे उसको सीखने में मदद मिलेगी। तो मैं उन व्यक्तियों से एक विनती ज़रूर करना चाहूँगा जिसने उस वीडियो को डिसलाइक किया है, तो वो ज़रूर comment करके ये बताए कि इस चीज़ में ये कमी है, या मैं कहता हूँ कोई और वीडियोस भी मैं डालता हूँ, अगर वीडियोस अच्छी नहीं लग रही है तो उसमें comment करके बताइए कि वो डिसलाइक उन्होंने क्यों किया है। मतलब डिसलाइक किया है मैं क्यों नहीं पूछूंगा, लेकिन मैं एक मुझे सुझाव दे कि मैं अगर और बेहतर कर सकता था तो ये वीडियो वो लाइक कर सकते थे, तो लाइक करने लायक थी। तो दोस्तों मैं हमेशा उनका ऋणी रहूँगा, क्योंकि मैं सीखने के लिए आया हूँ और सीखने के लिए यूट्यूब बनाता हूँ, यूट्यूब शॉर्ट्स बनाता हूँ, वीडियो बनाता हूँ, तो मैं सीखना ज़रूर चाहूँगा और शायद मैं हमेशा ही कुछ ना कुछ सीखूंगा, सभी से सीखूंगा, आप सबसे बात करूंगा तो आप सबसे सीखना भी मिलेगा, मुझे बहुत अच्छी चीज़ें मिलेंगी। तो दूसरा एक और छोटा सा मुद्दा था दोस्तों, मैं आप सबसे भी उस पर राय चाहूँगा। कल मैं एक नीचे हमारे एक भाभी रहती हैं, भैया भाभी, और उन्होंने एक भंडारा किया हुआ था मंदिर में, वो हर साल करते हैं, बर्थडे है उनके बच्चे का, तो उस पर वो भंडारा करते हैं। तो मैं वहाँ गया था। जब मैं वहाँ वापसी में आ रहा था मैं वहाँ से, तो मैंने देखा एक व्यक्ति बैठा था अपने घर के बाहर चेयर डाल के, और उसका जो वो उसने हमारा राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा उसने एक डंडे में लगाया हुआ था, और वो तिरंगा फटी हालत में था दोस्तों, मतलब वो फट चुका था तिरंगा। तो मैं एकदम से रुका, मुझे शौक हो गया कि यार मतलब इतना हमारा इतना रिपब्लिक डे है, हम राष्ट्रीय ध्वज का इतना सम्मान करते हैं हम सभी लोग, और ये तो इसका अपमान कर रहा है। तो मैं रुका और रुक के मैंने उससे पूछा, मैंने कहा अंकल जी नमस्ते। कह रहे नमस्ते बेटा। मैंने कहा अंकल जी शायद आपको पता है हमारा राष्ट्रीय ध्वज है। कह रहे हाँ बेटा बिल्कुल पता है। मैंने कहा यह फटा हुआ ध्वज जो है वो आपने डंडे में डाल रखा है और फटे हुए ध्वज को आप जो है लेके बैठे हो बाहर, तो ये तो आप देश का अपमान कर रहे हो, आप ऐसा क्यों कर रहे हो? तो वहाँ पे काफ़ी सारे लोग इकट्ठे हो गए। काफ़ी सारे लोग इकट्ठे होने के बाद जो है मैंने फिर जब सबसे राय मांगी तो सबकी अलग-अलग राय थी। तो मैंने इसी बात पे उनसे पूछा कि भाई ये तो यहाँ राष्ट्र का, राष्ट्रीय ध्वज का अपमान हो रहा है। तो उन अंकल जी ने एक जवाब दिया कि बेटा मेरे पास नया ध्वज खरीदने के लिए आज पैसे नहीं थे, मेरे अंदर भावना थी कि मैं राष्ट्रीय ध्वज का सम्मान करूँ, मैं उसको फहराऊँ, मैं उस तिरंगे को हाथ में लेके एक घंटा बैठूँ, मतलब मैं अपने आप को प्राउड फील करूँगा। लेकिन पैसे नहीं थे खरीदने के लिए और उन्होंने अपनी जेब में से पाँच रुपये निकाल के दिखाए कि आज पूरे घर में केवल ये पाँच रुपये हैं। उनके दिल में बहुत कुछ चीज़ें थी, वो उसका सम्मान भी करना चाहते थे, दिल में बहुत कुछ चीज़ें थी, लेकिन वो चाहकर भी नया झंडा नहीं खरीद पा रहे थे। तो दोस्तों, अब मैं आपसे इस बारे में राय जानना चाहूँगा कि ये अपमान था या उनका तिरंगे के प्रति सम्मान था। comment करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों, क्योंकि अगर ये अपमान था, अगर ये अपमान था तो सम्मान अगर उनका इच्छा थी उनके, कि उनका अंतरात्मा नहीं कह रही थी कि वो अपमान करें, उनकी अंतरात्मा कह रही थी कि वो राष्ट्रीय ध्वज के साथ रहें, राष्ट्रीय ध्वज के साथ थोड़ा समय बिताएं। तो उनकी वो इच्छा, शायद उनके घर में वो फ्लैग था, वो पहले से दो तीन साल से उसको यूज़ कर रहे होंगे, वो रखा हुआ था, तो उन्होंने वही उचित समझा कि भाई जैसा भी है मेरे पास आज कैपेसिटी नहीं, आज सामर्थ्य नहीं है, तो मैं इसी से आज काम चलाता हूँ। तो खैर दोस्तों, मेरे हिसाब से फिर मुझे उनकी बातें समझ आई, मेरे हिसाब से भी वो उनका सम्मान था, देश प्रेम था। मुझे भी अच्छा लगा कि मतलब इतने जज्बा है लोगों में, आज भी इतना खून उनका खोलता है कि आज अपने शहीदों को याद करते हैं, अपने लोकतंत्र को याद करते हैं, अपनी आज़ादी को याद करते हैं कि किन शूरवीरों की वजह से हमें ये आज़ादी मिली थी और उनके सम्मान में वो एक घंटा उस तिरंगे को लेके बैठना चाहते थे। तो खैर फिर हमने उनसे वो फ्लैग ले लिया और हमने उनको नया फ्लैग दिला ला के दिया और फिर वो नए फ्लैग के साथ इतने खुश थे, इतने खुश थे, बहुत ज़्यादा खुश थे। तो दोस्तों, हमारे मन में भी कहीं ना कहीं आता है कि अगर हम भी कहीं देखते हैं कोई फटा हुआ फ्लैग है या कुछ है, तो हम भी सोचते हैं यार ये आदमी तो इसका सम्मान नहीं कर रहा है, तो अपमान कर रहा है, इसने तो फटा हुआ झंडा लगा रखा है। लेकिन हो सकता है उसकी माली हालत ठीक नहीं हो। हम ऊपर ऊपर से जो जो कुछ सोचते हैं, शायद पर्दे के पीछे वो चीज़ें नहीं होती हैं, पर्दे के पीछे कुछ और ही होता है। तो दोस्तों खैर ये तो बात हो गई, हमने कल कहाँ कहाँ पे क्या क्या नई चीज़ें देखी और जो मेरी झंडे वाली वीडियोस थी, शॉर्ट वीडियो थी, उस पर डिसलाइक भी आए। बस तो मैं यही कहना चाहता था इस वीडियोज़ के बारे में कि जिस भाई ने भी वो डिसलाइक किए हैं, कम से कम मुझे कारण ज़रूर बता देता। और मेरी कोई भी वीडियो अगर पसंद नहीं आती है, डिसलाइक कीजिए आप, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। मैं कभी भी ये चीज़ नहीं सोचूंगा कि आपने डिसलाइक क्यों किया। आप comment करके बताइए कि, कि मैं क्या बेस्ट कर सकता हूँ कि आप आगे मेरी वीडियोज़ को लाइक की लाइक करें और ताकि मैं और अच्छा करूँ और बेटर करूँ। ये हमेशा आपका प्यार मुझे ऐसे ही मिलता रहे, तो मैं हमेशा यही उम्मीद करता हूँ मेरे प्यारे साथियों। और इसी के साथ मैं वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा, इसी के साथ मैं आपसे हाथ जोड़कर शुभ रात्रि कहूँगा। आज 27 दिसंबर है और मैं लगभग साढ़े नौ बजे ये वीडियो बना रहा हूँ। तो दोस्तों चलते हैं, शुभ रात्रि और आपके सभी जो शुभ कर्म हैं उनके लिए आपको शुभकामनाएं। और गल जाने अनजाने में कोई आपसे गलती हो गई हो तो भगवान से आप भी उसके लिए क्षमा मांग लीजिएगा और हम भी आपके लिए क्षमा मांगते हैं। ठीक है दोस्तों, शुभ रात्रि, मिलते हैं फिर कल एक नई वीडियोज़ में। और इसी तरह अपना प्यार बनाए रखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको नए अपडेट्स और हमारी वीडियो के मिलते रहें। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।